हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और जैसा कि आपको पता है कि डेली सुबह की क्लास जो आपकी होती है वो होती है लैंग्वेज क्लास। एक्चुअली इसमें इस वक्त इस चैनल पे सारी ही क्लास लैंग्वेज की ही चल रही हैं। हालांकि 2000 से ज़्यादा वीडियो अवेलेबल है आपके CTET, UPTET और SuperTET के लिए सभी सब्जेक्ट के। तो आप एक बार प्लेलिस्ट सारी चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको सारी ही क्लासेस मिल जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज हम English का जो है एक सेट देखने वाले हैं जो कि एरर का है। सिर्फ एक ही टॉपिक से हमने प्रश्न उठाया हुआ है आज, क्योंकि एरर वाले जो प्रश्न होते हैं उसमें आपकी असली योग्यता पता चलती है, क्योंकि सारे ही टॉपिक उसके अंदर कवर हो जाते हैं, है ना। जो भी ग्रामर के आपके हैं, जितने पे आपकी कमांड रहेगी उतनी ज़्यादा प्रश्न आप इसमें सॉल्व कर पाएंगे, है ना, सही उत्तर दे पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन। तो जो आज का पहला, देखिए प्रश्न सब में कॉमन है, यानी कि सब में एरर ही बताना है, त्रुटि बतानी है कि वाक्य के कौन से हिस्से में त्रुटि है। The railways have made crossing the tracks a punished offence, या फिर अगर लगता है कि सब सही है तो नो एरर पे आपको क्लिक करना है। The railways have made crossing the tracks a punished offence. अब देखिए कहना ये चाह रहा है कि रेलवेज़ ने जो है ट्रैक क्रॉस करने को एक दंडनीय मतलब अपराध मान लिया है कि अगर ऐसा कोई करता है तो उसको उसका पनिशमेंट मिलेगा। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने हिंदी में समझा दिया, दंडनीय, दंडनीय शब्द बोला ना मैंने हिंदी में, तो उसको English में पनिशेबल बोलते हैं, ना कि पनिश्ड बोलते हैं, ठीक है। तो इस वजह से आपका ऑप्शन नंबर सी यानी ये वाला जो है वो रॉन्ग है। यहाँ पे अ पनिशेबल ऑफेंस होना चाहिए था। A member shall be required to pay interest at such rate as fixed by the committee. A member shall be required to pay interest at such rate as fixed by the committee. फटाफट से देख लीजिए। बहुत ही छोटा सा यहाँ पे मैं हिंट कर दूं, आर्टिकल की त्रुटि है। एक जगह आर्टिकल लगना चाहिए लेकिन लगा नहीं है। तो यहाँ पे आपका जो बी वाला ऑप्शन है ये वाला आंसर सही होगा, क्योंकि इसमें क्या त्रुटि है, to pay interest at at such a rate होता है, ठीक है। एट सच रेट नहीं, at such a rate. Such के बाद बेसिकली हम अ यूज़ करते हैं, ए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ए लगना चाहिए था, बस बताया मैंने आर्टिकल की त्रुटि है। Raghu, Raghu, it's not Raghu, it's Raghu, come sorry came out of the bathroom with a towel in the hand. अगर लगता है सब सही है तो नो एरर। अब बताना क्या चाह रहा है कि राघु जो है हाथ में तौलिया लिए हुए बाथरूम से बाहर निकला, हिंदी में मैंने बता दिया।
तो यहाँ पे जो सी वाला ऑप्शन है इन द हैंड, ये जो है त्रुटिपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी जब अंग, शरीर के अंग का की, की हम जिक्र करते हैं कि उस अंग पे इसने ये लिया हुआ है, तो उसके पूर्व एक संबंधवाचक विशेषण या जिसे पॉजिटिव एडजेक्टिव हम कहते हैं वो ज़रूर यूज़ करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, इन हिज हैंड होना चाहिए था या in one of his hand होना चाहिए था, यानी हिज जो है वो एक लगा होना, हिज हर और जैसी भी आपका नाउन है उसके सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग कोई ना कोई पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको लगाना चाहिए था। तो इन हिज हैंड यानी अपने हाथ में, उसके हाथ में। Neither the girl nor her parents was present to receive the award, यानी कि अवार्ड लेने के लिए ना तो लड़की ना ही उसके अभिभावक मौजूद थे। अब देखिए एग्जाम में तो कोई हिंदी समझाएगा नहीं है ना, खुद ही से करना है, है कि नहीं। तो देखिए जब कभी भी नीदर एंड नॉर से दो सब्जेक्ट है, दो सब्जेक्ट हैं, एक द गर्ल है एक उसके पेरेंट्स हैं, दो सब्जेक्ट का यहाँ प्रयोग हुआ है। तो जब भी नीदर एंड नॉर से दो सब्जेक्ट को जोड़ा जाता है तो जो भी हेल्पिंग वर्ब होती है वो हमेशा हेल्पिंग वर्ब बाद में जो भी आया है सब्जेक्ट उसके अनुसार रखी जाती है, है ना। हमेशा जो बाद में, तो बाद में कौन सा सब्जेक्ट आया है, ये आया है, ये तो पहले ही आ गया है, ये वाला, है ना। तो हर पेरेंट्स, अब पेरेंट्स क्योंकि क्या है, प्लूरल है, बहुवचन है, तो यहाँ वॉज नहीं बल्कि यहाँ पे वर यूज़ होना चाहिए था इसके अकॉर्डिंग, है कि नहीं। तो गलत कौन सा यहाँ पे, त्रुटि किस में है, आपके ऑप्शन नंबर बी में, यहाँ वर प्रेजेंट होना चाहिए था। He as well as you like to go, no error. As well as, along with, together with, इनसे जब सब्जेक्ट जुड़ते हैं, यहाँ पे एक ये सब्जेक्ट है, एक ये सब्जेक्ट है, है ना। जब इनसे कोई भी सब्जेक्ट जुड़ते हैं तो वर्ब पहले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। जैसे पिछला जो क्वेश्चन था उसमें क्या था, वर्ब हमेशा दूसरे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगा था। यहाँ पे जो वर्ब है वो पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यानी इसके अकॉर्डिंग लगेगा, ठीक है। तो ही के साथ क्या लगता है, लाइक लगेगा कि लाइक्स लगेगा? लाइक्स लगेगा ना, तो ये लाइक्स होना चाहिए था, ठीक है। तो he as well as you likes to go, no, मतलब नो एरर तो कोई है ही नहीं, गो तक आपका सेंटेंस हो जाएगा। भले ही यू के जस्ट बाद लगा है लेकिन लगेगा इसके अनुसार ही के अनुसार। Get this book be published in time, no error. Get this book be published in time, कहना ये चाह रहा है कि भाई इस किताब को टाइम से जो है पब्लिश कराओ।
तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, गेट का कोई सेंस नहीं है यहाँ, गेट नहीं लेट होना चाहिए था। Let this book be published in time, इस बुक को समय से पब्लिश होने दो, ठीक है। He is junior than all his friends, no error. Junior senior इन सब के साथ क्या लगता है, हम्म बताया हुआ है, जूनियर सीनियर के साथ देन नहीं लगेगा, टू लगता है, ठीक है। जिससे सीनियर है या जिससे जूनियर है उसके पहले टू लगाते हैं, ठीक है, देन नहीं लगाते। तो he is junior to all his friends, तो ये वाला आंसर सही है, option number B. Had you worked hard you will have passed, त्रुटि है यहाँ पे निश्चित रूप से, तो क्योंकि सब पास्ट टेंस में है, देख लीजिए सब पास्ट टेंस में दिख रहा है, तो विल का प्रयोग कहाँ से आ जाएगा, विल तो फ्यूचर टेंस के लिए होता है, विल नहीं होना चाहिए, है ना। यहाँ क्या होना चाहिए, वुड होना चाहिए, क्योंकि विल का जो पास्ट फॉर्म होता है वो वुड होता है, तो यहाँ पे वुड आपका होना चाहिए, ठीक है। तो यू वुड हैव पास्ड, तो सही आंसर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर सी, इसमें त्रुटि है। He works hardly to make both ends meet, तो ही वर्क्स हार्डली नहीं, हाँ हार्ड, वर्क हार्ड क्या बोलते हैं हम लोग, वर्क हार्ड कि वर्क हार्डली बोलते हैं, बस आम भाषा जो हम लोग बातचीत करते हैं वहीं से सब कुछ है, कुछ ऐसा अलग सा नहीं है, है ना, थोड़ा सा कोरिलेट करिए। तो he works hard to make both ends meet, तो ये वाला आंसर इसमें त्रुटि है। Neither of these two documents support your claim on the property, यानी कि इन दोनों में से कोई भी डॉक्यूमेंट आपने जो प्रॉपर्टी पे क्लेम किया है उसका उसको सपोर्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो देखिए जब कभी भी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन जैसे कि ईच है, एवरीवन है, ईदर लगा हो, नीदर लगा हो, इस तरह का कुछ लगा हुआ हो, ठीक है, तो वर्ब जो है हमेशा सिंगुलर रहेगा। तो यहाँ सपोर्ट नहीं सपोर्ट्स, वर्ब यहाँ पे यही है सपोर्ट करना है ना, तो सपोर्ट्स लगेगा क्योंकि वर्ब हमें सिंगुलर रखना है, सिंगुलर के अकॉर्डिंग तो हम सपोर्ट्स लगाएंगे, प्लूरल के अकॉर्डिंग रखना होता तो सपोर्ट लगाते, ये तो सबको पता है। सिंपल प्रेजेंट टेंस जिसने पढ़ा है उसको ये चीज़ पती है, पता है मतलब। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, this letter will reach him before he left for Delhi. फटाफट से बताइए, this letter will reach him before he left for Delhi. बहुत आसान है, मतलब ग्रामेटिकली दिख रहा है कि कहाँ पे क्या गलती है।
चलिए देख लेते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ पे क्या है, त्रुटिपूर्ण हो जाता है, क्योंकि बिफोर ही लीव्स होगा, सिंपल प्रेजेंट टेंस का यहाँ पे प्रयोग होगा। विल पूछा जा रहा है, ठीक है, पहुँच जाएगा, जब तक वो जा निकलता है तब तक वो पहुँच, लेटर जो है पहुँच जाएगा। अब एक सेंटेंस एकदम फ्यूचर टेंस का हो रहा है और एक सेंटेंस बिल्कुल पास्ट टेंस का हो रहा है, तो ये संभव कैसे है भाई? जब तक तुम वहाँ पहुँचते हो ये लेटर तुम्हारे पास पहुँच जाएगा, या फिर ये बोलेंगे कि जब तुम वहाँ पहुँच गए थे ये लेटर तुम्हारे पास पहुँच जाएगा। क्या सेंस निकला? कुछ नहीं ना। तो फ्यूचर और प्रेजेंट आना चाहिए, तो बिफोर ही लीव्स होना चाहिए, लेफ्ट नहीं होना चाहिए। We stayed for a short time in the hotel. We stayed for a short time in the hotel. तो हम एक होटल कहते हैं, जैसे बातचीत हम करते हैं दौरान में तो क्या बताते हैं, आप मतलब कहीं गए हैं, आप रास्ते में रुके थे किसी होटल में थोड़ी देर के लिए, फिर आप पहुंच गए, तो आप उन लोगों से क्या बताएंगे, हिंदी में सोचिए क्या बताएंगे, कुछ देर के लिए वहीं एक होटल में रुक गए थे, ऐसे ही बोलेंगे ना, अरे भैया एक होटल था तो वहीं पे रुक गए थे, एक बोलेंगे ना, बोलते हैं ना, तो क्या आना चाहिए यहाँ पे, ए आना चाहिए। बिल्कुल आम भाषा को अपने क्या क्या है अडॉप्ट कीजिए कि हम बोलते हैं तो कैसे बोलते हैं। अगर आप अशुद्ध नहीं बोलते हैं हिंदी में भी तो English में भी अशुद्ध आपका नहीं होगा, है ना। Students are prohibited to bring cycles into the college. Students को मतलब स्कूल में, कॉलेज में साइकिल लाना जो है इससे रोका गया है, मना किया गया है या मना है, साइकिल लाना मना है। तो यहाँ पे इन्फिनिटिव का यूज़ सही नहीं है, टू ब्रिंग लगाने का सही नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी त्रुटिपूर्ण है, यहाँ होना चाहिए फ्रॉम ब्रिंगिंग साइकिल्स, यानी कि छात्रों को साइकिल ले आने से, कॉलेज में साइकिल ले आने से रोका गया है, ठीक है। तो from bringing cycles. Unless you are careful you are found to make mistake in your work. अब अनलेस लग जाता है ना, ऑटोमेटिकली निगेटिव सेंस उसी में आ जाता है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, you are bound to make mistake, और मेक मिस्टेक्स का प्रयोग बेसिकली होना चाहिए, ना कि फाउंड टू। फाउंड मतलब तो खोजा, खोजा कहाँ, ठीक है। कहना ये चाह रहा है यहाँ पे कि भाई जब तक तुम केयरफुल नहीं होते हो तो तुम्हें जो है तुम मतलब मिस्टेक तुमसे अब तुम्हारे काम में होगी ही होगी, है ना, होगी। तो यहाँ फाउंड नहीं होना चाहिए, बाउंड होना चाहिए। This custom has come down since times immemorial. Custom मतलब क्या होता है? कस्टम मतलब होता है जैसे रिवाज वगैरह हैं।
चलिए देख लेंगे। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे त्रुटिपूर्ण है, ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। क्यों? फ्रॉम टाइम इमेमोरियल लगेगा, सिंस टाइम्स नहीं, फ्रॉम, पहले सिंस की जगह तो फ्रॉम लगेगा और टाइम लगेगा, ठीक है, टाइम्स नहीं लगेगा। फ्रॉम टाइम इमेमोरियल, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। सेशन हमारा छोटा सा था, एक ही टॉपिक से प्रश्न थे, समझाया गया है। पूरी उम्मीद है कि आपका ये क्लियर हो गया होगा। पसंद आया हो तो सेट तो फटाफट से लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी करिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.